नमस्कार, मेरा नाम है ऐश्वर्या साने और आप सबका स्वागत है हमारे दूसरे एपिसोड में, जहां पर हम हमारी बातचीत को कंटिन्यू करेंगे Anshu Bhatacharji के साथ। तो अंशु, आज का मेरा सवाल है कि acting के लिए लक कितना इम्पोर्टेंट है या Actor के लिए लक कितना मायने रखता है?
Actor के लिए लक का होना ज़रूरी तो है, लेकिन लक ही सब कुछ नहीं है। कैसे के जैसे मान लीजिए कि आप हार्ड वर्किंग नहीं है, आप सिर्फ लक के सहारे acting में आना चाहते हो, फिर ये भी गलत है। तो मैं आपको दो एग्जांपल देता हूँ। हॉलीवुड के एक बहुत बड़े Actor हैं क्रिश्चियन बेल। तो क्रिश्चियन बेल जो है बचपन से ही वो चाइल्ड Actor रह चुके हैं, उन्होंने बहुत सारे मूवीज़ में काम की हैं। तो एक समय ऐसा आया जब उनके लाइफ में अमेरिकन साइको आया और उस फिल्म के बाद उनका लाइफ पूरी तरीके से बदल गया। पर इस दौरान उन्होंने कभी भी अपने मेहनत कम नहीं किया, है ना, हार्ड वर्किंग जो उनका एटीट्यूड है उसको कम नहीं किया। सेम एग्जाम्पल मैं देना चाहूँगा नवाज़ सर का। हम सबको पता है नवाज़ सर ने कैसे छोटे छोटे रोल से वो आए, कंसिस्टेंसी था उनमें, हार्ड वर्किंग था। फिर उनके लाइफ में कहानी फिल्म जो है वो आई, उसके बाद पूरा लाइफ ही उनका बदल गया। तो मेरा कहना आप सबसे ये है, जो भी acting में आना चाहते हैं, कि अगर आप सिर्फ लक के सहारे रहेंगे और हार्ड वर्किंग नहीं रहेंगे, अपने क्राफ्ट में काम नहीं करेंगे, फिर लक भी आपका साथ नहीं देगा। तो पहले ज़रूरी ये है कि आप अपने हार्ड वर्किंग नेचर को रखें, अपने क्राफ्ट में काम करें, कंसिस्टेंसी रखें, क्योंकि लक आज है कल नहीं है। और अगर कल नहीं है और आज है, उस टाइम पे आप हार्ड वर्किंग नहीं है, अपने क्राफ्ट में काम नहीं किया, तो लक साथ कैसे देगा। तो इसलिए ज़रूरी है कि लक के साथ साथ आप अपने क्राफ्ट में बहुत ज़्यादा काम करें।
Acting की शुरुआत करने के लिए सही उम्र क्या है? What is the right age to start acting?
ये सवाल मुझे बहुत सारे स्टूडेंट पूछते हैं एंड आप यकीन नहीं मानेंगे, क्योंकि Cadence Theatre Mumbai में ऐसा होता है कि मेरे पास छः साल का बच्चा भी है, साठ साल के बुज़ुर्ग भी है, यानी हर एज के स्टूडेंट है। तो जब भी कोई मुझसे ये सवाल पूछता है what is the right age, तो मैं हमेशा उनसे ये कहता हूँ कि there is no right age to start acting. हाँ, there is right time for acting, कि जब आपने सोचा तभी आप acting की शुरुआत करें। मैं एक एग्जांपल देता हूँ आपको, मॉर्गन फ्रीमन जो फिफ्टीज़ में acting में आए थे, सिक्सटी सेवन में उन्होंने ऑस्कर लिया है ना। तो इसलिए कोई राइट एज नहीं होता है और बहुत ज़्यादा दूर जाने की ज़रूरत भी नहीं है। मेरे थिएटर ग्रुप में पुनीत सक्सेना सर हैं हमारे, तो पुनीत सर सिक्सटी टू में उन्होंने ज्वाइन किया था Cadence Theatre Mumbai और सिक्सटी फाइव में उन्होंने अपना पहला वेब सीरीज़ किया नेटफ्लिक्स में, ट्रायल बाय फायर, अभय देओल के साथ। तो इसलिए there is no right age for acting, there is there should be right attitude for acting.
Anshu, actors are made और बॉर्न?
<laughs> मैं इसलिए हंस पड़ा क्योंकि ये एक मिथ है। मतलब जब हम कहते हैं कि एक्टर्स आर बॉर्न, ऐसा कुछ नहीं होता है, बिकॉज acting बाकी परफॉर्मिंग आर्ट की तरह ही है। जैसे सिंगिंग के लिए आपको रियाज करना पड़ता है, डांसिंग डांसिंग के लिए आपको प्रैक्टिस करना पड़ता है, acting के लिए भी अपने आप को ट्रेन करना होता है। अक्सर हम अपने आप को आईने में देखते हैं, हमें लगता है wow I am so handsome, I am so beautiful, तो मुझे acting में जाना चाहिए। पर acting में LOOK के साथ कहीं पे कोई तालमेल नहीं है। तो टैलेंट जो है वो अगर मैं स्किल के साथ कंपेयर करूँ, जैसे रानी मुखर्जी और काजोल, काजोल जो है बहुत टैलेंटेड है, रानी मुखर्जी जो है वो उन्होंने अपने स्किल पे बहुत ज़्यादा काम किया है, she is also very talented. लेकिन अगर आप देखें तो रानी मुखर्जी ने अपने आप को बहुत ज़्यादा डेवलप की है समय के साथ साथ, प्रैक्टिस के साथ साथ। तो इसलिए ऐसा कुछ भी नहीं होता है कि आप बॉर्न Actor हैं।
Anshu, Actor को कैसे पता चल सकता है कि वो सही रास्ते पे है या नहीं?
Actor को कैसे पता चल सकता है कि वो सही रास्ते पे है या नहीं? उससे उससे पहले जब Actor ये ठान ले कि मुझे acting में जाना है, तो सबसे पहले अपना एक विज़न बनाए। उस विज़न में पहले वो सोचे कि मुझे कहाँ जाना है। अगर आपको सीरियल करना है तो LOOK बहुत ज़रूरी है सीरियल के लिए, बिकॉज LOOK साथ दे गया तो आप सीरियल में सेलेक्ट हो जाते हैं, ऐड में सेलेक्ट हो जाते हैं। फिल्म ओटीटी के लिए आपको बहुत ज़्यादा प्रिपरेशन की ज़रूरत है, जिसके लिए थिएटर करते रहना बहुत ज़रूरी होता है। और सिर्फ अगर थिएटर ही करना है तो फिर वो अलग बात हो जाती है। देखिए, नसीर सर ने कभी ये नहीं सोचा कि मुझे अमिताभ बच्चन बनना है, और ना ही अमिताभ बच्चन सर ने कभी ये सोचा कि मुझे नसीर सर बनना है। सेम विद्या बालन ने कभी नहीं सोचा मुझे आलिया बनना है, और ना ही आलिया ने सोचा मुझे विद्या बालन बनना है। तो मनोज बाजपेयी, शाहरुख खान दोनों एक ही acting इंस्टीट्यूट से पास आउट है, लेकिन मनोज सर ने कभी नहीं सोचा मुझे शाहरुख खान बनना है, ना ही शाहरुख सर ने सोचा कि मुझे मनोज बनना है। तो अगर आपका विजन स्ट्रांग है और आपको अगर अपने बारे में पता है कि मैं किस किस्म का Actor हूँ, मेरा LOOK किस में ज़्यादा फिट बैठता है, तो आई थिंक आपको पता चल जाएगा कि आप बिल्कुल सही रास्ते पे हैं।
अंशु, आपका इतना समय देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। आप ऐसे ही हमारे साथ जुड़े रहिएगा, हम नए नए podcast के साथ आपके साथ जुड़ते रहेंगे। आपके जो भी क्वेश्चंस हैं वो प्लीज़ हमारे साथ शेयर कीजिएगा, हम ट्राई करेंगे उनका आंसर देने के लिए।